आज की राशियों के अनुसार कैसा आज का दिन बीतने वाला है?
बिल्कुल एक एक करके बारह राशियों की बात कर लेते हैं और सबसे पहले शुरुआत करते हैं मेष राशि से। तो मेष राशि वाले जातकों का समय आज से सामान्य होने जा रहा है, क्योंकि चंद्रमा इस समय मेष राशि में ही चल रहा है। दोपहर बाद वो वृषभ में जाएगा, तो आज दिन भर जितने भी आपके आवश्यक कार्य हैं उनको आप तेजी से करें, क्योंकि आपकी राशि में चंद्रमा का भ्रमण तनाव, परेशानी, चिंता सबको दूर करेगा। प्रेम संबंधों और वैवाहिक संबंधों के लिए शुक्र का जो कर्क राशि में गोचर, ये बहुत शानदार रहने जा रहा है। साधारण काम का दोपहर के बाद रह सकता है, तो जितने भी आवश्यक कार्य हैं आज कोशिश करें दिन भर में अवश्य कर लें। अगली राशि की बात कर लेते हैं जो कि वृषभ राशि है। वृषभ राशि वाले जातकों का समय बहुत बढ़िया है। आपका राशि स्वामी शुक्र पराक्रम भाव में रहेगा, आपकी भरपूर सहायता करेगा, मन प्रसन्न रहेगा, यश, मान, सम्मान, प्रतिष्ठा देगा। और दोपहर बाद चंद्रमा भी आप ही की राशि में प्रवेश करेगा, जिसके द्वारा, जिसके चलते आपके द्वारा जो सोचे गए कार्य हैं वो बेहद आसानी से संपन्न होंगे। तो कुल मिलाकर आज का दिन आपके लिए बेहद शानदार है। अगली राशि की बात करते हैं जो कि मिथुन राशि है। मिथुन राशि वाले जातकों का समय आज थोड़ा सा ठीक नहीं है। देखिए, अभी इससे ठीक 11 बजे चंद्रमा बारहवें भाव में चला जाएगा और आपका राशि स्वामी बुध इस समय वक्री और अस्त होकर पड़ा हुआ है, जिसके चलते कोई भी जरूरी कामकाज है उसको बेहद सोच समझ कर करें और कोशिश करें कि हम अभी कामकाज को टाल दें। दो दिन बाद समय स्वतः ही ठीक होगा। अगली राशि यानी कर्क राशि की बात करते हैं तो कर्क राशि वाले जातकों का समय बढ़िया बना हुआ है। आज से और भी बेहतर होने जा रहा है, क्योंकि चंद्रमा का गोचर दोपहर बाद वृषभ राशि में होगा और आज शुक्र आप ही की राशि में मार्गी हो रहा है, तो वैभव, विलासिता, मान सम्मान और कार्य क्षेत्र को बहुत शानदार बनाकर रखेगा। तो आने वाले दिन बेहद शानदार हैं और इन दिनों का आप भरपूर तरीके से लाभ उठाकर अपने आवश्यक कार्यों को तेजी से संपन्न कर लें। अगली राशि की बात कर लेते हैं जो कि सिंह राशि है। सिंह राशि वाले जातकों का समय भी आज से सामान्य हो रहा है, क्योंकि अब चंद्रमा अभी भाग्य स्थान में है और दोपहर बाद वो कर्म स्थान में आ जाएगा, तो समय और बेहतर हो जाएगा। जरूरी काम सोच समझ कर करें। शिक्षा और प्रतियोगिता से जुड़ा हुआ कोई भी काम आप करना चाहते हैं तो उस काम को आप बिल्कुल करें, उसमें आपको सफलता मिलेगी। अगली राशि की हम बात कर सकते हैं जो कि कन्या राशि है। कन्या राशि वाले जातकों का समय ठीक है और आज दोपहर लगभग बारह बजे से जैसे ही चंद्रमा वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे, भाग्य मजबूत होगा, कामकाज में थोड़ी सी राहत मिलेगी, परंतु आने वाले ढाई दिनों के लिए आपको सलाह यही है कि कोई भी काम जो इंपॉर्टेंट है सलाह से और किसी की मदद से करें तो ज्यादा बेहतर होगा। हाँ, प्रेम संबंधों से बचने की बेहद जरूरत है।
अगली राशि यानी तुला राशि की हम बात कर लेते हैं। तुला राशि वाले जातकों का समय बढ़िया है, कल की तुलना में आज का दिन और भी बेहतर साबित होगा। मन प्रसन्न रहेगा, कामकाज बढ़िया रहेगा। आपकी राशि से शुक्र का गोचर यानी लग्नेश का दशम भाव में गोचर करना बहुत बढ़िया है। कामकाज में बाधाएं दूर करेगा, मन को प्रसन्न रखेगा। जो भी आप काम करेंगे उसमें आज दिन भर आपको सफलता देगा। सलाह यही है, जितने आवश्यक कार्य हैं आज शाम तक जरूर कर लें, क्योंकि चंद्रमा कल से आपको थोड़ा सा तंग कर सकता है। अगली राशि यानी वृश्चिक राशि के बारे में बात कर लेते हैं। वृश्चिक राशि वाले जातकों का समय आज बढ़िया है। देखिए, चंद्रमा का गोचर इस समय छठे भाव में है और वो सातवें भाव की ओर आगे बढ़ रहा है, जिसके चलते समय अनुकूल बना रहेगा, कामकाज की स्थिति बढ़िया रहेगी, मन प्रसन्न रहेगा। हालांकि घरेलू परेशानियां और चिंताएं आपको थोड़ा सा घेरे रहेंगी। अपनी सेहत का थोड़ा सा ध्यान जरूर रखें। अगली राशि की बात कर लेते हैं जो कि धनु राशि है। धनु राशि वाले जातकों का समय आज से थोड़ा सा सामान्य हो रहा है। पंचम भाव का चंद्रमा आपको लाभ देगा। यदि आप शिक्षा, राजनीति या अन्य कार्यों से जुड़े हुए हैं, संतान को लेकर कोई जरूरी काम है वो आपका सफल होगा और मन आपका बेहद प्रसन्न बना रहेगा। अगली राशि की बात कर लेते हैं जो कि मकर राशि है। मकर राशि वाले जातकों का समय आज ठीक नहीं है। देखिए, चंद्रमा अभी भी चौथे भाव में है। दिन भर चौथे भाव के चंद्रमा का असर रहेगा, जिसके कारण मन अप्रसन्न बना रहेगा, कामकाज में रुचि नहीं रहेगी। जो भी जरूरी कामकाज है कोशिश करें आप उनको बिल्कुल ना। अगली राशि यानी कुंभ की बात कर लेते हैं। समय की अनुकूलता जारी है, आज पूरे दिन भर बनी रहेगी। इसका भरपूर लाभ उठाकर आप अपने आवश्यक कार्यों को तेजी से संपन्न करें। अगली अंतिम राशि की बात कर लेते हैं जो कि मीन राशि है। समय बेहद शानदार हो रहा है। ठीक साढ़े दस बजे के बाद जैसे ही चंद्रमा पराक्रम भाव में प्रवेश करेगा, यश, मान, सम्मान और प्रतिष्ठा आपको प्राप्त होगी। मित्रों परिजनों से लाभ होगा। जिन कार्यों के बाबत आप सोच रहे हैं वो काम आपके बेहद आसानी से संपन्न होंगे।